चलते हैं आज के Stocks Of The Day के लिए। Yatin, good morning.
Good morning Anuj ji. और देखिए तीन स्टॉक जो आज फोकस में है, सबसे पहले भारत फोर्ज, जहां हमने देखा है कि जो डिफेंस का आर्मी का टोट गन जो होता है, आर्टिलरी गन, उसकी जो यूनिट्स आने वाली हैं, इसका शायद एक ऑर्डर भारत फोर्ज को बहुत जल्द मिल सकता है, ऐसा एएनआई का रिपोर्ट सजेस्ट कर रहा है। आर्मी ने ऑलरेडी भारत फोर्ज को एल वन घोषित कर दिया है, तो कहीं ना कहीं इस न्यूज़ के पीछे स्टॉक में शुरुआती एक सवा परसेंट की तेज़ी दिख रही थी और अभी भी आधे परसेंट की तेज़ी आपको दिखाई पड़ रही है। इसके अलावा बाटा नंबर्स थोड़े कमज़ोर थे, मार्जिन परफॉर्मेंस अगर आप देखें तो मार्जिन्स गिरे हैं लगभग सवा परसेंट से साल दर साल बेसिस पे। इसके अलावा एबिटा नीचे है चार परसेंट एब्सोल्यूट बेसिस पे, despite the fact that revenue में लगभग दो सवा दो परसेंट की ग्रोथ हमने देखी है। रिजल्ट्स के बाद डेढ़ परसेंट की कमजोरी इस स्टॉक में, एफएनओ का one of the top losers. और अमारा राजा बैटरीज, यहाँ हमने एक्साइड की तरह कमजोर प्रदर्शन देखा है, एबिटा मार्जिन आधा परसेंट गिरा है और अगर हम एबिटा की बात करें तो अनुमान से थोड़ा नीचे, जिसके बाद शेयर में लगभग चार परसेंट का डिक्लाइन और एक्साइड में भी लगभग दो परसेंट की शुरुआती डाउनटिक देख रहे हैं।
ओके Yatin, बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये कुछ आज के Stocks Of The Day जहां पर आज आप मूव्स देख रहे हैं। मिड कैप इंडेक्स कल के लो के नीचे, निफ्टी बैंक फिर एक बार हंड्रेड डीमा के करीब, निफ्टी अभी कल के लो के ऊपर है लेकिन वीकनेस यहाँ भी काफ़ी बढ़ रही है। कुछ ही Stocks हैं जहाँ पर थोड़ी सी स्ट्रेंथ है, उनमें मेटल्स मेनली, मेटल्स में अच्छी स्ट्रेंथ है आज, और उसके अलावा कुछ सेलेक्टेड फार्मा नेम्स हैं, एक आध इंडसइंड बैंक जैसा स्टॉक आ गया, लेकिन अब टॉप लूजर बन गया है एबीबी, चार परसेंट नीचे, और उसके अलावा एम सी एक्स ढाई परसेंट नीचे, कॉनकॉर ढाई परसेंट नीचे, ट्रेंट दो परसेंट नीचे। अच्छा मानस, ट्रेंट देखिए एक बार, ट्रेंट में बयासी सौ से जो करेक्शन शुरू हुई अब उनहत्तर सौ पर आ गया स्टॉक का, क्या और करेक्शन दिख रही है यहाँ पर?
बिल्कुल, आई थिंक और करेक्शन अनुज जी आ सकती है। हंड्रेड डे मूविंग एवरेज जो कि सिक्सटी सिक्स फिफ्टी है, वहां तक स्टॉक फिसल सकता है। और डिस्क्लोजर है कि इसमें हमने अपने क्लाइंट्स को एक सेल साइड पे रिकमेंडेशन दिया हुआ है। अभी भी अगर एक ट्रेड लेना होगा तो वो सेल साइड पे होगा। सेवेंटी वन हंड्रेड के स्टॉप लॉस से बिकवाली करने की राय रहेगी सेवेंटी सिक्स हंड्रेड के टारगेट, सिक्सटी सिक्स हंड्रेड के टारगेट के।
अच्छा।